प्रिय दोस्तों, प्रभु यीशु के नाम में नमस्कार। शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के बाइबल प्रवचन माला में मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी।
आज प्रभु ने इस तरह से एक और अवसर दिया, उसके लिए मैं प्रभु का शुक्रगुजार हूँ। विश्वासी लोगों को एक विषय जो बार-बार याद रखना चाहिए वो ये है कि वे इस दुनिया में पैदा हुए, इस दुनिया में जीते हैं, लेकिन वे इस दुनिया के अंग नहीं हैं, दुनिया के नागरिक नहीं हैं, बल्कि स्वर्ग के नागरिक हैं। इस विषय को पवित्र बाइबल में शुरू से बार-बार बताया गया है। पुराने नियम में खासकर निर्गमन से लेकर आगे बहुत ही स्पष्ट तरीके से अलगाव के बारे में बताया है। और जब नए नियम में हम आते हैं तब अलगाव एवं पवित्रीकरण, विश्वासी संसार के साथ एक बाउंड्री खींचे और इस बाउंड्री से बाहर ना जाए। इतना ही नहीं, विश्वासी अपना जीवन इस तरह से बिताए कि उसका जीवन पवित्र हो, ये नया नियम बहुत स्पष्टतया बताता है। लेकिन पुराना नियम भी बहुत कुछ कहता है। उदाहरण के लिए यदि हम भजन पहला अध्याय पहला पद पढ़ें तो वहां हम देखते हैं क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता। मतलब परमेश्वर की संतान जो है उससे ये उम्मीद की जाती है कि दुष्टों से अलग रहेगा।
जो पापियों के मार्ग में खड़ा नहीं होता, मतलब वो अपने जीवन में एक अलगाव का पालन करता है, और जो उपहास करने वालों की मंडली में बैठता नहीं है। तो भजन एक एक अलगाव या सेपरेशन शब्द का उपयोग नहीं करता है, पवित्रीकरण शब्द का उपयोग नहीं करता है, लेकिन भजन एक एक इस विषय को स्पष्टतया बताता है। अलगाव एवं पवित्रीकरण लेकिन और कई जगह बताए गए हैं, खासकर जब परमेश्वर इसराइल से बात करते हैं तो बहुत बहुत बार यह बात कही गई है। हम प्रभु ने मदद की तो अलगाव एवं पवित्रीकरण, सेपरेशन एंड सैंक्टिफिकेशन विषय का अध्ययन आने वाले दिनों में करेंगे। और इसके लिए हमारा जो मुख्य पद है वो पहला थिस्सलुनीकियों चौथा अध्याय एक से चार, पहला थिस्सलुनीकियों चौथा अध्याय एक से चार, वहाँ हम पढ़ते हैं, इस कारण हे भाइयों हम तुमसे विनती करते हैं और तुम्हें प्रभु यीशु में समझाते हैं कि जैसे तुमने हमसे योग्य चाल चलना और परमेश्वर को प्रसन्न करना सीखा है, और जैसा तुम चलते भी हो वैसे ही और भी बढ़ते जाओ, क्योंकि तुम जानते हो कि हमने प्रभु यीशु की ओर से तुम्हें कौन-कौन सी आज्ञा पहुंचाई है। इस पृष्ठभूमि में अगला जो, अगली जो, जो आज्ञा है, जो एक प्रस्ताव के रूप में आया है, और वो ये है, क्योंकि परमेश्वर की इच्छा है कि तुम पवित्र बनो, अर्थात व्यभिचार या अशुद्धि से बचे रहो, और उसके बाद तुम में से हर व्यक्ति पवित्रता और आदर के साथ अपने पात्र को प्राप्त करना जाने। ये पद, ये बहुत स्पष्टतया ये चार पद इस बात को याद दिलाते हैं कि परमेश्वर विश्वासियों से, खासकर नए नियम के विश्वासियों से ये उम्मीद करते हैं कि वे अपने जीवन में एक संसार के साथ एक अलगाव पालन करेंगे।
जब हम पवित्रता की बात करती करते हैं तो कई लोगों को ये गलतफहमी है कि पवित्र का मतलब ये है किसी एक चीज को ले लिया और उसके ऊपर कोई मंत्र चला दिया गया, वो पवित्र हो गया। नया नियम और इवन पुराना नियम पवित्रता शब्द का जो उपयोग करता है वो इस तरह की मांत्रिक पवित्रता नहीं है, बल्कि चाहे पुराना नियम हो या नया नियम हो, जब पवित्रता के बारे में बात करता है तो परमेश्वर के वचन का, वचन में पवित्रता का तात्पर्य यह है कि जो चीज अपवित्र है, अशुद्ध है, उससे अलगाव का पालन करो। दुष्टों की युक्ति एक विश्वासी के लिए अशुद्ध है, अपवित्र है, उसको मत सुनो। पापियों का मार्ग, जब उसका नाम ही पापियों का मार्ग है तो धर्मी को वहाँ खड़े नहीं होना चाहिए। उपहास करने वालों की मंडली, जब मंडली का नाम ही उपहास करने वाले हैं तो विश्वासी को उन लोगों के साथ संगति नहीं करनी चाहिए। तो पवित्र बाइबल में जब पवित्र बाइबल पवित्रता के बारे में बात करता है तो अधिकतर अवसर पर सेपरेशन के बारे में वहाँ पर बातचीत हो रही है। इसके अलावा पुराने नियम में जब पवित्र स्थान बनाया गया था, अति पवित्र स्थान बनाया गया था और लोहू छिड़क कर जब वो जो मिलाप वाला तंबू है उसमें वस्तुओं को पवित्र किया गया था, वो अलग प्रकार की पवित्रता है। मेरे आपके जीवन में जब प्रभु का वचन पवित्रता के बारे में बात करता है तो वो उस तरह की पवित्रता नहीं है जो लोहू छिड़क कर या किसी मांत्रिक उच्चारण के द्वारा हमको कोई पवित्र करे। तो इसलिए जब भी हम अलगाव या सेपरेशन के बारे में बात करते हैं और पवित्रीकरण या सैंक्टिफिकेशन के बारे में बात करते हैं तो हम इस बात को स्पष्टतया समझें कि प्रभु का वचन यहाँ अलगाव और पवित्रीकरण, सेपरेशन और सैंक्टिफिकेशन के बारे में जो बोल रहा है, उसका मतलब यह है कि जिन चीजों से हमारा संपर्क नहीं होना चाहिए, जिन चीजों के साथ हमारी संगति नहीं होनी चाहिए, हम उन चीजों से दूर रहें। इसको यदि इसका सारांश ले लिया जाए तो याद करने के लिए आसान सारांश यह है कि मनसा वाच्या कर्मणा।
हम जो सोचते हैं, हम जो बोलते हैं और हम जो करते हैं, मनसा वाच्या कर्मणा, एक विश्वासी को अशुद्ध बातों से अलगाव का पालन करना चाहिए। आप पूछेंगे कि आ, मनसा, जी हाँ, मनसा भी पालन करना चाहिए, जो कि प्रभु ने मदद की, तो आने वाले दिनों में हम देखेंगे। वाच्या, जी हाँ, हम स्वयं जानते हैं कि हम विश्वासी लोग कुछ प्रकार की बातचीत नहीं करते, कुछ प्रकार की शब्दावली का उपयोग नहीं करते, और जब हमारे बच्चे जाने अनजाने उस प्रकार की शब्दावली का प्रयोग करते हैं तो हम बच्चों को बताते हैं कि बेटा या बेटी, ये एक गंदा शब्द है और अपन चूंकि परमेश्वर के बच्चे हैं इसलिए अपन इन शब्दों का उपयोग नहीं करते हैं। मैं एक पिता हूं, दो बच्चे हैं मेरे, अब तो शादीशुदा हैं, बिटिया के तो एक बच्ची भी है। हम जब ग्वालियर में रहते थे तो हमारे घर के पीछे का इलाका नंबर वन शराबी कबाबियों का इलाका था। सुबह से शाम तक शराब, मारपीट, गाली गलौच। एक बार मैं नौकरी से बाहर आया तो बेटे ने पूछा कि पापा फलाने का क्या मतलब है? बेसिकली माँ की गाली थी। मैंने कहा अरे बेटा, अरे बेटा, अब मुझे मुझसे तो पूछ लिया, आगे कभी भी उस शब्द का उच्चारण मत करना। उसने पूछा क्यों? तो मुझे बताना पड़ा कि बेटा ये गंदा शब्द है, उसका अर्थ वो नहीं समझ सकता है, उस उम्र में नहीं समझ सकता, लेकिन इसके बावजूद इतना तो समझ सकता है कि वो एक गंदा शब्द है और हम विश्वासी लोग इस शब्द का उपयोग नहीं करते हैं। तो आ, मनसा, मन के साथ, मतलब हमारी सोच में, वाच्य हमारी बोली में और कर्मणा हमारे कर्मों में हमें एक अलगाव का पालन करना चाहिए। और ये जो चार पद हमने पढ़े हैं, इन चार पदों का मतलब यही है। पुराने नियम में जब परमेश्वर के बच्चों ने अलगाव का पालन नहीं किया, तब हम देखते हैं कि परमेश्वर उससे किस तरह से क्रोधित हुए थे। एक उदाहरण कहा जाए तो उत्पत्ति की पुस्तक छठे अध्याय में हम देखते हैं कि तब परमेश्वर के पुत्रों ने मनुष्य की पुत्रियों को देखा कि वे सुंदर है और जिसने जिसको चाहा विवाह किया। उसको देखकर परमेश्वर ने कहा कि मेरा आत्मा मनुष्य से सदा वाद विवाद नहीं करेगा। ये घटना आ, पुराने नियम की पुस्तकों के लिखे जाने से लगभग एक हज़ार साल पहले की घटना है। और इस कारण कई बार लोग पूछते हैं कि जब पुराना नियम लिखा ही नहीं गया था तो इन लोगों को कैसे पता चला कि क्या करना है, क्या नहीं करना है? ये एक अच्छा प्रश्न है। एक्चुअली जब हम परमेश्वर के वचन का अध्ययन करते हैं तो ये बात स्पष्ट हो जाती है कि ईसवी पूर्व प्रभु यीशु के समय से 1450 साल पहले पवित्र आत्मा ने मूसा के द्वारा उत्पत्ति से लेकर व्यवस्था विवरण तक की पुस्तकें लिखवाई, लेकिन उसके पहले भी परमेश्वर का वचन मुँह जवानी लोगों के बीच में प्रचार किया जाता था। नूह के बारे में कहा गया है कि वो धार्मिकता का प्रचारक था, जिसका क्या मतलब है? धार्मिकता का प्रचार तो अलगाव के संदेश के बिना हो ही नहीं सकता। हनोक के बारे में यहूदा की पत्री में कहा गया है कि हनोक ने उपहासियों के बारे में जो आत्मिक बातों का उपहास करते हैं, जो विश्वासियों का उपहास करते हैं, उनके बारे में पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी कि परमेश्वर उनका न्याय करेंगे। इस तरह से पुराने नियम में और नए नियम में बहुत सारे प्रस्ताव या उदाहरण फैले हुए पड़े हैं, जिनसे हमको ये अनुमान हो जाता है कि 1450 ईस्वी में पुराने नियम की शुरू की पाँच पुस्तकें लिखी जाएँ, उससे हज़ारों साल पहले परमेश्वर के बच्चों को किस तरह का जीवन बिताना है, इसके लिए उपदेश उपलब्ध था। तो इस कारण जब परमेश्वर के पुत्रों ने मनुष्यों की पुत्रियों को, पुत्रियों से विवाह किया तो आ, उस समय परमेश्वर का वचन उनको स्पष्टतया उपलब्ध था, ये बात हम अच्छी तरह से समझें। इवन अदन की वाटिका में परमेश्वर ने आज्ञा दी थी कि ये जो भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष है उसका फल मत खाना। तो हर पीढ़ी में जितनी ज़रूरत थी उस ज़रूरत के अनुसार परमेश्वर ने क्या सही है क्या गलत है इसका उपदेश दिया था।
जैसे जैसे मनुष्यों की संख्या बढ़ती चली गई और जैसे जैसे मनुष्य पृथ्वी पर फैलने लगे, वैसे वैसे परमेश्वर ने और अधिक उपदेश दिए। नूह के बाद परमेश्वर ने कहा, फलो फूलो और सारी पृथ्वी पर भर जाओ। उसके बाद परमेश्वर ने जब इब्राहिम को चुना तो उसके साथ साथ परमेश्वर ने एक परिवार को फिक्स कर लिया जिस परिवार के थ्रू परमेश्वर का शुभ संदेश आएगा। पुराने नियम और नए नियम में इस बात की इंडिकेशन है कि जब परमेश्वर ने इब्राहिम को चुना तो इब्राहिम और इब्राहिम की जो संतानें हैं, उनको अपना वचन और अधिक विस्तार से दिया। कुछ सालों पहले इब्राहिम का जो शहर है, हम जानते हैं कि ऊर नामक शहर से इब्राहिम को चुनकर परमेश्वर ने कहा था कि वापस ज, कि मैं जहाँ तुमको दिखाऊँ वहाँ जाओ। वो ऊर जो शहर है वो ढूंढ निकाला जा चुका है। आज से लगभग डेढ़ सौ साल पहले उस शहर को ढूंढ निकाला। वे लोग चंद्र देवता की आराधना करते थे। चंद्र देवता को वो लोग नानार बोलते थे। और उस पूरे शहर को देख लीजिए, उस पूरे शहर में हर जगह उनके जो गर्भगृह है या उनके जो आ, मंदिर के अंदर जो छोटा सा मंदिर, घर के अंदर छोटा सा मंदिर बनाते हैं, वहाँ चंद्र देवता से संबंधित मूर्तियाँ मिलती हैं। लेकिन पुरावस्तु जो अनुसंधान करते हैं उनको एक या अनेक इस तरह के बलि वेदियाँ मिली हैं जो कि यहूदियों की बलि वेदी से मेल खाते हैं। तो इससे वैज्ञानिकों का अनुमान है कि इब्राहिम को परमेश्वर ने बुलाकर अलग किया, लेकिन इब्राहिम को जो संदेश दिया था वो संदेश उसने अपने लोगों तक पहुँचाया, जहाँ पर वो जिस तरह से इब्राहिम परमेश्वर के लिए बलि करता था, वे लोग भी प्रभु के वचन के लिखे जाने से पहले बलिदान करते थे। और आपको याद होगा कि इब्राहिम ने अपने दास से कहा था, मेरे पुत्र के लिए इधर उधर से कोई लड़की नहीं, मेरे घर जाओ, मेरे परिवार वालों के यहाँ जाओ और वहाँ से एक लड़की लाओ।
उसका पूरा अर्थ जब पुरावस्तु शास्त्र में ये खोज हुई तब स्पष्ट हुआ कि इब्राहिम के परिवार में ऐसे कई लोग थे। इब्राहिम तो वहाँ घर को छोड़कर परमेश्वर ने जहाँ जाने को कहा था वहाँ चले गए, लेकिन उसके घर के, घर परिवार के ऐसे कई लोग थे जो परमेश्वर पर विश्वास करते थे और परमेश्वर को बलिदान चढ़ाते थे। तो ये पृष्ठभूमि थोड़ी सी मैंने इसलिए बताई कि जब मैं आपके सामने ये प्रस्ताव रखता हूँ कि अलगाव और पवित्रीकरण के बारे में परमेश्वर का वचन कहता है, तो हो सकता है कि एकदम से आपके मन में ये प्रश्न आए कि लेकिन तब तो परमेश्वर का वचन लिखा नहीं गया था, उनको कैसे संदेश मिला होगा? तो नए नियम और पुराने नियम में कई जगह यह प्रस्ताव आया है कि परमेश्वर ने अपने वचन को सिखाने के लिए लोग नियुक्त किए थे। मेल्कीसेदेक के बारे में भी हम देखते हैं, वो तो परमेश्वर का याजक था। तो इस तरह से परमेश्वर ने हर पीढ़ी में अपने वचन को सिखाने के लिए लोगों को नियुक्त किया है और इस कारण अलगाव के बारे में स्पष्ट रूप से लिखित संदेश निर्गमन से आगे आया है, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि उसके पहले लोग इन बातों से अज्ञान थे। परमेश्वर ने इन बातों के बारे में अपने लोगों को पर्याप्त ज्ञान दिया था। फाइनली हम देखते हैं कि जब इब्राहिम, इसहाक और याकूब की संतानें मिस्र देश से बाहर निकली तो वे एक अति विशाल राष्ट्र बन गए। मुश्किल से सत्तर लोग मिस्र देश पहुँचे थे, लेकिन बाद में धीरे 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 उनकी संख्या बढ़ बढ़ के बढ़ बढ़ के जब वे लोग मिस्र देश को छोड़कर आगे को गए तब उनकी संख्या लगभग 20 लाख रही होगी। इन 20 लाख लोगों ने कभी भी एक दूसरे को एक राष्ट्र के रूप में नहीं देखा होगा, क्योंकि मिस्र देश में ये लोग गुलाम होने के कारण सारे मिस्र देश में उनसे गुलामी करवाई थी, इसलिए हर जगह छितर कर फैल कर जीते थे। और मिस्री लोग इस मामले में बहुत पर्टिकुलर थे कि उनके जो गुलाम हैं, ये गुलाम कहीं भी एक साथ ना रहें, कहीं वे लोग मिलकर बलवा ना कर दें और मिस्री देशों के विरुद्ध आक्रमण ना करें। लेकिन जब पहली बार वे लोग मिस्र देश कर, मिस्र को छोड़कर निकले तो लाखों लोगों का एक समूह और एक राष्ट्र हो गया। और जब वे लोग एक समूह और एक राष्ट्र हो गए, तब उनको व्यवस्था की ज़रूरत पड़ी। इस तरह से परमेश्वर ने लिखित रूप में उनको अपना संदेश पहली बार दिया, जब वे लोग मिस्र देश को छोड़कर लगभग 40 साल मरुभूमि में यात्रा कर रहे थे, तब परमेश्वर के महान नायक मूसा के द्वारा पवित्र आत्मा ने पुराने नियम की शुरू की पाँच पुस्तकें, उत्पत्ति, निर्गमन, लेविया आ, आ, लेविया, गिनती और व्यवस्था लिखवाया। उसके अलावा अय्यूब की पुस्तक भी मूसा से ही लिखवाई। इस तरह से छह पुस्तकों की रचना परमेश्वर ने मूसा के द्वारा करवाई। क्योंकि आठ दस पच्चीस पचास सौ दो सौ लोग हों तो उनको मुँह जवानी परमेश्वर का वचन सुनाया जा सकता है। लेकिन जब लोगों की संख्या लाखों में हो जाती है तो उन सबको सुनाने के लिए लिखित वचन की ज़रूरत पड़ती है। क्योंकि जब लोगों की संख्या लाखों में हो जाती है तो उनके बीच में उपहासी लोग भी होंगे, जो परमेश्वर के वचन का मज़ाक उड़ाएँगे, जो परमेश्वर का मज़ाक उड़ाएँगे। और जब कोई उपहासी कहता है कि नहीं नहीं, तुम ये जो मुँह जवानी बता रहे हो, ये रियलिटी नहीं है। मेरे बाप दादा लोगों ने तो ऐसा नहीं, वैसा बताया था और वो रियलिटी है। तो यदि लिखित रूप में आपके पास परमेश्वर का वचन नहीं है तो आप यकीन के साथ नहीं कह सकते कि आपको जो याद है वो सही है या ये आदमी जो दावा कर रहा है वो सही है। इसलिए परमेश्वर ने अपना वचन लिखित रूप में मूसा के द्वारा तब दिया जब वे एक बहुत बड़े झुंड बन गए थे। उपहासी लोग ऐसा करते हैं क्या? जी हाँ करते हैं। आपको याद होगा जब इस्राएली लोग मिस्र देश को छोड़कर बाहर आए तो प्रभु का वचन स्पष्टतया कहता है कि इस्राएली लोग बाहर गए, उनके साथ एक मिली जुली भीड़ भी गई। ये मिली जुली भीड़ कौन है? मिली जुली भीड़ का तात्पर्य यह हो सकता है शत प्रतिशत मिस्री लोग, आधे मिस्री, आधे इस्राएली। यह है मिली जुली भीड़, शुद्ध इस्राएली नहीं। और परमेश्वर के वचन में जो कहा गया है उसके अनुसार इस मिली जुली भीड़, इसके बीच में उपहासी लोग होंगे, ईश्वर विरोधी लोग होंगे, वचन विरोधी लोग भी होंगे। इन सब लोगों के खतरे के कारण परमेश्वर ने अब अपना वचन लिखित रूप से देना ज़रूरी समझा। इतना ही नहीं, जब 20-30 लाख लोग एक प्रदेश में जाकर सेटल हो जाते हैं तो जब हजारों स्क्वायर किलोमीटर में फैल जाते हैं तो परमेश्वर का आधिकारिक वचन क्या है ये लिखित रूप में होना चाहिए, क्योंकि मौखिक रूप से यदि कोई बताता है तो कोई भी व्यक्ति उसको चैलेंज कर सकता है। इस कारण परमेश्वर ने अपना जो अलगाव का जो संदेश है, सेपरेशन का संदेश, अदन की वाटिका में मुंह जवानी दिया, नूह के समय मुंह जवानी था, इब्राहिम के समय भी मुंह जवानी था, और परमेश्वर ने सब जगह भविष्यवक्ता रखे हैं। हनोक के बारे में और हनोक की भविष्यवाणी के बारे में यहूदा की पत्री कहता है। उसी तरह से मेल्कीसेदेक के बारे में पुराना नियम कहता है, और भी बहुत से थे, लेकिन ये पर्याप्त ना होने के कारण परमेश्वर ने लिखित रूप में अपनी व्यवस्था दी। व्यवस्था के बारे में हम सब जानते हैं और हम सब ये जानते हैं कि हम नए नियम के विश्वासी व्यवस्था के अधीन नहीं हैं। यह प्रस्ताव विश्वासियों के बीच में अक्सर सुनाई देता है कि हम व्यवस्था के अधीन नहीं हैं। यह प्रस्ताव गलत है, या एग्जैक्टली कहा जाए तो व्यवस्था हमारे जीवन में व्यवस्था का क्या स्थान है, उस स्थान को प्रदर्शित करने के लिए यह प्रस्ताव अपूर्ण है, इनकम्प्लीट है। क्यों? इसलिए कि जब हम व्यवस्था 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 या Old Testament law Old Testament law बोलते हैं, तब अक्सर हम भूल जाते हैं कि पुराने नियम की व्यवस्था तीन प्रकार की थी या उसमें तीन खंड थे, और इन तीन खंडों को अलग-अलग पहचानना हमारे लिए जरूरी है। इसका सबसे सरल उदाहरण है, तुम चोरी न करना। व्यवस्था के दस आज्ञाओं में चोरी न करना, व्यभिचार न करना, खून न करना, झूठी साक्षी ना देना, लालच न करना। यदि कोई कहता है कि हम व्यवस्था के अधीन नहीं है तो ये गलतफहमी है। इसका मतलब यह है क्या कि हम चोरी कर सकते हैं, झूठी गवाही दे सकते हैं? नहीं। तो व्यवस्था के जो तीन खंड हैं उनको अच्छी तरह से समझना जरूरी है। और दस आज्ञाएं इस बात को थोड़ा सा स्पष्ट करता है, क्योंकि दस आज्ञाओं में यह भी कहा गया है कि सबत का दिन मानना हम क्यों नहीं मानते? इसलिए कि पुराने नियम में परमेश्वर ने एक बार अपनी लिखित आज्ञा दी तो उसके तीन खंड थे। उसमें पहला खंड कर्मकांड से संबंधित था। अंग्रेजी में कहा जाए सेरेमोनियल लॉ। दूसरा खंड सामाजिक नियमों से संबंधित था, सोशल लॉ। तीसरा खंड नैतिक नियमों से संबंधित था, मॉरल लॉ। तो इसलिए जब हम डंके की चोट पे कहते हैं कि हम पुराने नियम की व्यवस्था के अधीन नहीं है, तो इस तरह से एक ब्लैंकेट स्टेटमेंट, इस तरह से एक व्यापक प्रस्तावना सही नहीं है। हम जब पुराने नियम की व्यवस्था की बात करते हैं तब हमको ये बोलना चाहिए कि पुराने नियम की जो पुराने नियम की व्यवस्था में कर्मकांड संबंधित जो खंड है, जो वॉल्यूम है या जो पार्ट है, हम उसके अधीन नहीं हैं। हमको बलिदान चढ़ाने की जरूरत नहीं है। उसके अलावा और भी बहुत सारी बातें थी, हम उसके अधीन नहीं हैं। तो इस बात को याद रखें कि परमेश्वर ने पुराने नियम में जो व्यवस्था दी है उसका हमारे पवित्रीकरण और अलगाव से बहुत संबंध है। इसलिए एकदम से उछलकर, एकदम से इम्पल्सिवली, एकदम से आवेग के साथ हम ये ना बोल दे कि हम तो व्यवस्था के अधीन नहीं हैं, ये गलत है। हाँ, हम पुराने नियम की व्यवस्था के जो तीन खंड हैं उसमें कर्मकांड से संबंधित खंड के अधीन नहीं है, इसलिए कि पुराने नियम में बलिदान और इस तरह की जो इस तरह के जो कर्मकांड दिए थे, ये प्रभु यीशु के बलिदान को सूचित करते थे, प्रभु यीशु के बलिदान की तरफ इशारा करते थे। और जब प्रभु यीशु ने सूली पर बलिदान दे दिया तो अब इशारे की जरूरत नहीं पड़ी। एक मां जो अपने बेटे से मिलने के लिए बहुत उत्सुक है, जिस बेटे को कई सालों से नहीं देखा, जिससे जिसके फोटो को रोज देखती है और कई बार उस फोटो को चूमती है, जब बेटा घर आ जाता है, अचानक बिना अनाउंस किए मान के चलिए बेटा घर आ जाता है, हाय मेरा बेटा कह के फोटो को नहीं चूमती है, पुत्र को चूमती है। क्योंकि जब जो यथार्थ है वो हमारे सामने आ जाता है तो जो छाया है वो अब जरूरी नहीं रहा। इसी तरह से पुराने नियम में जो कर्म कांड की व्यवस्था है वो प्रभु यीशु के बलिदान की तरफ इशारा करता है। और जब प्रभु यीशु ने ईस्वी तैंतीस में सूली पर अपना बलिदान दे दिया और पुनर्जीवित हो गए, तो उसके साथ साथ कर्म कांड का महत्व खत्म हो गया है। पुराने नियम की व्यवस्था का दूसरा खंड था सामूहिक नियम या सामाजिक नियम। यहूदी लोग मिस्र देश से जब कनान में जाकर सेटल हो गए, तब समाज, यहूदी समाज के सुचारू, प्रॉपर पालन पोषण और उसके अलावा सुचारू रूप से राज्य की कानून व्यवस्थाएँ आगे बढ़ें, उसके लिए सामाजिक व्यवस्था की ज़रूरत थी, समाज के नियंत्रण के लिए। हम लोग चूँकि यहूदी नहीं हैं, इस कारण वे सामाजिक व्यवस्थाएँ आज हम पर लागू नहीं होती हैं। उदाहरण के लिए, यदि कोई पुरुष बिना संतान के मर जाता था तो उस पुरुष के छोटे भाई की ज़िम्मेदारी होती थी कि उस पुरुष की स्त्री को अपने बड़े भाई की पत्नी को एक संतान प्रदान करे। बड़े भाई की पत्नी से वो शादी नहीं करता था, लेकिन बड़े भाई की पत्नी के द्वारा वो बड़े भाई के नाम नाम को रखने के लिए संतान पैदा करता था। उसको व्यभिचार नहीं माना जाता था। परमेश्वर की सामाजिक व्यवस्था थी यहूदियों के लिए। आज हम लोग ऐसा नहीं करते हैं। आज यदि बड़ा भाई गुजर जाए तो छोटा भाई जाकर बड़े भाई की पत्नी को प्रेग्नेंट नहीं करता है, और यदि करे तो बड़ा नाटक हो जाएगा, हम जानते हैं। घर में, संसार में, चर्च में सब जगह नाटक हो जाएगा, इसलिए कि हम उन सामाजिक व्यवस्थाओं के अधीन नहीं हैं। लेकिन यहूदियों को परमेश्वर ने जो सामाजिक व्यवस्थाएँ दी थी, उनमें कई सारी अच्छी बातें भी हैं और उन बातों का अध्ययन करना हमारे लिए उपयोगी होगा। जैसे डेड बॉडी को छूने के बाद हाथ धोना है। यदि आप पड़ोसी से उसका जानवर लाते हैं और यदि जानवर आपके पास मर जाता है तो आपकी गलती नहीं है, आ, तो आपकी ज़िम्मेदारी है, I am sorry, पड़ोसी से आप जानवर लाए हैं, आपके पास जानवर मर जाता है तो आपकी ज़िम्मेदारी है कि उस जानवर की कीमत अदा करें। लेकिन आप पड़ोसी अपने जानवर को लाता है, दोनों मिलकर उस जानवर को हल में जोतते हैं और तब यदि जानवर मर जाता है तो उसका स्वामी भी, मालिक भी साथ में था, इसलिए किसी तरह से मुआवजा देने की या कॉम्पनसेशन देने की ज़रूरत नहीं है।
ये सामाजिक व्यवस्था, हम उस व्यवस्था के अधीन नहीं हैं, लेकिन उस सामाजिक व्यवस्था से बहुत सारी बातें सीखी जा सकती हैं और सारी दुनिया में जितने नियम और कानून हैं, इनमें से बहुत सारे नियम और कानूनों ने परमेश्वर के वचन में, पुराने नियम में जो सामाजिक कानून है, इसकी मदद ली है। ये बात हमें समझनी चाहिए। तो हम व्यवस्था के अधीन नहीं है जब हम कहते हैं, तो इस बात को याद रखें कि व्यवस्था का पहला खंड जो कर्मकांड से संबंधित है और दूसरा खंड जो यहूदियों की यहूदियों की सामाजिक व्यवस्था से संबंधित है, हम इन दोनों के अधीन नहीं हैं। लेकिन परमेश्वर ने मूसा के द्वारा जो लिखित व्यवस्था दी थी, उसका एक तीसरा खंड भी था और वो है नैतिक नियम, मॉरल लॉ। इन नैतिक नियमों को शाश्वत नियम भी बोला जा सकता है, क्योंकि समय और काल के भेद के बिना ये नियम हर समाज में लागू होते हैं। प्रभु यीशु ने सूली के बलिदान के द्वारा जो कर्मकांड के नियम है उनको पूर्ण किया, इसलिए अब वे लागू नहीं हैं। जब से चर्चेज आया, चर्च के जो अंग हैं वे यहूदी नहीं हैं, इसलिए यहूदियों के सामाजिक नियम हम पर लागू नहीं होते। लेकिन परमेश्वर का जो नैतिक नियम है, झूठ न बोलना, चोरी न करना से लेकर बहुत सारे नैतिक नियम प्रभु के वचन में दिए हैं, ये सब आज भी प्रभावी है और उनको मानने के लिए हम मजबूर हैं। इतना डिटेल मैंने क्यों बताया? इसलिए कि जब मैं पुराने नियम की व्यवस्था कर की बात करता हूं तो हो सकता है आप में से कोई कहे कि ब्रदर हम तो व्यवस्था के अधीन नहीं हैं। ये आपकी गलतफहमी है कि हम व्यवस्था के अधीन नहीं हैं। हम दरअसल व्यवस्था का जो नैतिक खंड है उसके अधीन है। और व्यवस्था का ये जो नैतिक खंड है, ये सेपरेशन या अलगाव, सैंक्टिफिकेशन या पवित्रीकरण को जोर देकर बोलता है। हाँ, यहूदियों का आ, जो कर्मकांड का खंड है उसमें भी अलगाव के बारे में बहुत सारी बातें हैं। उनके बारे में जो सामाजिक नियम थे उसमें तो अलगाव के बहुत सारे नियम हैं, लेकिन जो नैतिक नियम है वो तो अलगाव के बारे में शुरू से आखिर तक बोलते हैं। उदाहरण के लिए, तो प्रभु अपने परमेश्वर का नाम व्यर्थ ना लेना। इसके कई, ये जो आज्ञा है इसके कई पहलू हैं, उसमें से एक पहलू मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। जो सबसे ज्यादा समाज में झूठ बोलते हैं या दूसरों को बहलाते हैं, वे ही लोग हैं जो सबसे ज्यादा भगवान कसम मैंने नहीं किया बोलते हैं। भाई यदि आप ऐसे व्यक्ति हैं जो सदा सच बोलते हैं, तो सामने वाले से जब आप कहें कि मैंने नहीं किया तो वो उसको मानेगा, मैंने किया तो मानेगा। लेकिन ये भगवान कसम जब बोलते हैं तो उसका मतलब है कि आप जरूर, संभावना इस बात की है कि आप झूठे हैं, और वहां पर परमेश्वर का नाम व्यर्थ लिया। बहुत सारे मसीही लोग हैं जो बात करते समय बाय गॉड बोलते हैं। याद रखें, पहली बात, जो लोग बाय गॉड बोलते हैं उनको पता ही नहीं है कि उस शब्द का मतलब क्या है। प्रभु का वचन कहता है कि एक विश्वासी का हाँ हाँ होना चाहिए, हाँ होना चाहिए, ना ना होना चाहिए। वहां परमेश्वर को खींच के लाने की जरूरत नहीं है। तो इवन दस आज्ञाओं में जो पहली आज्ञा है वो विश्वासी के अलगाव के बारे में बताती है। उसके बाद बाकी सारे जो नैतिक नियम है वो विश्वासियों के अलगाव के बारे में बताते हैं। तो जब हम पवित्रीकरण, अलगाव और पवित्रीकरण के बारे में बोलते हैं तो मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, नंबर वन, पुराने नियम के लिखे जाने से पहले परमेश्वर ने बहुत सारे भविष्यवक्ता उभारे थे जो लोगों के बीच में मौखिक रूप से परमेश्वर का वचन सुनाते थे। उनमें से तीन लोगों के बारे में मैं इमीडिएटली आपको बताना चाहता हूं, मलकीसेदेक के बारे में, हनोक के बारे में और नूह के बारे में। लेकिन और भी बहुत सारे थे, और जब हम परमेश्वर के वचन को क्रमबद्ध तरीके से पढ़ते हैं तो उन लोगों को भी हम काफी लोगों को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जोसीफस नाम का एक लेखक जो लगभग प्रभु यीशु का समकालीन था, उसने अपनी पुस्तक में लिखा है कि ईसवी सौ के आसपास मसीहा के बारे में लगभग एक हजार भविष्यवाणियां मौखिक रूप से यहूदियों के बीच में प्रचलित थीं।
जब हम पुराने नियम को जाँच कर देखते हैं तो पुराने नियम में प्रभु यीशु से संबंधित तीन या साढ़े तीन सौ भविष्यवाणियाँ हैं, जिसका मतलब यह है कि मौखिक रूप से छह साढ़े छह सौ भविष्यवाणियाँ थी। ये कहाँ से आई? जो लोग मौखिक रूप से भविष्यवाणी करते थे उन लोगों के द्वारा आई। तो यदि जब हम परमेश्वर के वचन का अध्ययन करते हैं, तब यदि आरंभ में यदि आपको लगे कि भाई ये तो नए नियम का कंसेप्ट है, सेपरेशन, सैंक्टिफिकेशन, तो ये आपकी गलती है। पुराने नियम में परमेश्वर ने अपने वचन को प्रचुरता से दिया था, देने वाले मौखिक रूप से भविष्यवाणी करते थे, लोगों को वार्निंग देते थे। यहूदा की पत्री स्पष्टतया बताता है कि हनोक ने चेतावनी दी थी। तो चेतावनी देने के यदि ढाई हजार बा, साल बाद नए नियम तक वो पहुँचा, तो आप जरा सोचिए कि कितनी चेतावनियाँ दी होंगी, जिनमें से सभी मौखिक रूप से आगे चले होंगे, जिससे कि नए नियम के समय जब यहूदा की पत्री लिखी गई तब लेखक को याद रहे। तो इसलिए ये जो अलगाव का संदेश है, ये पुराने नियम के समय से ही परमेश्वर अपने बच्चों को देते आए हैं। और जब मैं ये कहता हूँ कि सदा सर्वदा परमेश्वर ने अपने बच्चों के लिए अलगाव और पवित्रीकरण जरूरी रखा था, तो आप ये ना सोचें कि उनके संदेश कहाँ से मिला होगा। प्रभु के वचन से ही मैंने इस बात को आपके सामने रखा कि किस तरह से अलग-अलग तरीके से परमेश्वर ने अपने संदेश दिए थे। फाइनली जब मूसा के द्वारा पवित्र आत्मा ने पाँच पुस्तकों की रचना की तो अलगाव का संदेश और स्पष्ट हो गया। यहाँ तक कि भजन पहले अध्याय के एक और दिन दो में हम पढ़ते हैं, ये ईसवी एक हजार, ईसवी पूर्व एक हजार में लिखा गया था। क्या ही धन्य है वह पुरुष जो दुष्टों की युक्ति पर नहीं चलता, न पापियों के मार्ग में खड़ा होता, न उपहास करने वालों की मंडली में बैठता है, परंतु यहोवा की व्यवस्था से प्रसन्न रहता और उसकी व्यवस्था पर रात दिन क्या ध्यान करता है। मतलब दुनिया की बातों, दुनियावी बातों पर ध्यान करने के बदले उसका उसका ध्यान परमेश्वर के वचन पर है, जिससे कि वो स्वयं अपने जीवन में उपहासी ना बने। प्रभु ने मदद की तो अगले हफ्ते हम यहाँ से पिकअप करके आगे बढ़ेंगे। मैं एक बात आप सबको याद दिलाना चाहता हूँ, हम एक ऐसे युग में जी रहे हैं जहाँ अलगाव से लोग घृणा करते हैं।
डिटेल्स प्रभु ने मदद की तो हम बाद में देखेंगे, लेकिन प्रभु के सच्चे अनुयायियों को जीवन भर अलगाव का पालन करना होगा। इस बात को समझने के लिए प्रभु हम में से हर एक की मदद करे। प्रभु के नाम की स्तुति हो।
प्रिय दोस्तों, मुझे पूरा यकीन है कि शास्त्री जॉनसन सी फिलिप के आज के इस बाइबल प्रवचन द्वारा आपको बहुत अधिक अनुग्रह मिला होगा। शास्त्री जी बाइबल के हर पहलू पर बहुत ही सरल एवं सहज भाषा में प्रवचन के लिए जगत प्रसिद्ध हैं। उनका कोई भी प्रवचन आपसे छूट न जाए, उसके लिए इस पाठ्यमाला को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करना बहुत ही आसान है। इस वीडियो के नीचे एक सब्सक्राइब बटन दिखता है, पहले उसे क्लिक कर दें। उसके बाद उसके पास जो घंटी का निशान दिखता है उसे क्लिक कर दें। बस हो गया काम। अब जैसे ही हम कोई नया वीडियो पोस्ट करेंगे तो आपको अपने आप सूचना मिल जाएगी। इतना ही नहीं, हर नया सब्सक्राइबर हमको बहुत अधिक प्रोत्साहन देता है। जय मसीह की।